हेलो गाइज, नमस्कार। मैं संदीप कुमार शुक्ला स्वागत करता हूं आपका sandeep sir gk में। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक का वीडियो आपके सामने है। जैसा कि मैंने वादा किया था आपके लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक का वीडियो जल्दी से आएगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट SLOGANS के ऊपर है। महत्वपूर्ण जो हमारी पर्सनालिटीज़ हैं उनके क्या क्या नारे हैं, उनके क्या क्या SLOGANS हैं। क्लास स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा जो नाइन फाइव जीरो रुपीज़ का जो बेसिक टू एडवांस वाला बैच है वो स्टार्ट हो चुका है। बेहतरीन शानदार तरीके से, बम्पर तरीके से लोग इसमें एडमिशन ले रहे हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ये डिसाइड किया है कि उनको एक बार जीके पढ़ना है, बार बार जीके नहीं पढ़ना, हज़ार बार जीके नहीं पढ़ना है, वो बेहतरीन शानदार तरीके से जीके पढ़ रहे हैं और एग्जाम क्रैक कर रहे हैं। पुराने बैचेस को भी मिला लें तो आप भी अगर बेसिक टू एडवांस वाले बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं। अब सवाल ये आता है कि बैच किसके लिए है, तो ये आपका एसएससी के सारे एग्जाम्स, रेलवे के सारे एग्जाम्स, स्टेट पीएससी के प्री, सीडीएस, एनडीए, एफकेट जितने एग्जाम्स होते हैं, क्योंकि इसमें मैं बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक, हाई लेवल तक का जीके कराऊंगा। आप चाहें तो एडमिशन ले सकते हैं। और आज इसमें एक ऑफर है, आज ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल है और कल ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल है। दो दिन दोनों के लिए इसमें ऑफर रखा गया है। जो फीस है वो एट हंड्रेड रुपीज़ लगेगी, नाइन फाइव जीरो न लग के एट हंड्रेड रुपीज़ लगेगी इक्कीस और बाईस अप्रैल को। आप तो चाहें तो आप एडमिशन ले सकते हैं। पूरा जीके बहुत अच्छा सीखेंगे, साथ में एक सौ पचास plus mock test video solution PDF के साथ में है। बैच में एडमिशन लेने के लिए आप triple eight two seven three two six five zero number पे कॉल कर सकते हैं और आप उनसे इन्फॉर्मेशन लेके बैच में एडमिशन ले सकते हैं। क्लास को स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ और उनके महत्वपूर्ण स्टेटमेंट्स, उनके स्लोगन। सबसे पहले शहीद आजम भगत सिंह। शहीद आजम भगत सिंह का जो नारा था वो था इनकलाब जिंदाबाद। ये जो नारा है ये शहीद आजम भगत सिंह ने दिया है। नेक्स्ट है दिल्ली चलो, लेट्स गो टू दिल्ली। किसने दिया था? सुभाष बाबू ने दिया था, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था दिल्ली चलो। नेताजी किसने कहा था? हिटलर ने सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा था। नेक्स्ट अगला नारा आता है डू और डाई, करो या मरो, ओ हे राम और लीव इंडिया, भारत छोड़ो। ये जो तीन नारे हैं, डू और डाई, हे राम और भारत छोड़ो, ये जो तीनों के तीनों नारे हैं ये मोहनदास करमचंद गांधी मतलब महात्मा गांधी के नारे हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है जय हिंद। जो जय हिंद का नारा है ये भी सुभाष बाबू ने दिया है, सुभाष चंद्र बोस जी का नारा है जय हिंद का, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। यहाँ पर मैं करीब आपको पच्चीस से तीस इंपॉर्टेंट स्लोगन बताने वाला हूँ और पच्चीस से तीस जो इंपॉर्टेंट स्लोगन है, यकीन मानिए यहाँ से एक क्वेश्चन पेटेंट है, किसी न किसी एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। बिल्कुल पेटेंट क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम में आएगा। नेक्स्ट अगला, पूर्ण स्वराज्य और आराम हराम है, ये दो नारे हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू, भारत के पहले प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू का। पूर्ण स्वराज्य का नारा पंडित नेहरू ने नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में लाहौर में दिया था। और नेक्स्ट है आपका आराम हराम।
अगला आता है वेदों की ओर लौटो, go to Vedas, return to Vedas. ये नारा है स्वामी दयानंद सरस्वती का, और वही स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नाम की किताब लिखी है, वही स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट अगला नाम आता है जय जवान जय किसान। आपको पता है कि 1965 में जब पाकिस्तान से युद्ध हो रहा था, उस टाइम पे भारत के प्रधानमंत्री पंडित लाल बहादुर शास्त्री जी, जिनका जन्म 2 अक्टूबर को हुआ है, इन्होंने नारा दिया था जय जवान जय किसान, और इसमें एक और नारा जोड़ दिया था जय जवान जय किसान और जय विज्ञान, और ये लाइन जोड़ी थी पंडित अटल बिहारी वाजपेयी ने। तो जय जवान जय किसान नारा है पंडित लाल बहादुर शास्त्री का, जबकि जय जवान जय किसान जय विज्ञान नारा है पंडित अटल बिहारी वाजपेयी का। नेक्स्ट आता है मारो फिरंगी को। जो मारो फिरंगी को नारा है, ये नारा है मंगल पांडे। मंगल पांडे हिंदुस्तान के महान क्रांतिकारी मंगल पांडे, और ये नारा है मंगल पांडे का मारो फिरंगी को। नेक्स्ट आता है जय जगत। जो जय जगत नारा है वो है विनोबा भावे का। वही विनोबा भावे जिन्हें हिंदुस्तान के पहले रेगमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इन्होंने एक कैंपेन चलाया था, कैंपेन था भूदान आंदोलन, जिसमें लोगों से ज़मीन दान कराई जाती थी जिनके पास एक्स्ट्रा ज़मीन थी, और बहुत सक्सेसफुल आंदोलन था भूदान आंदोलन। अगला आता है कर मत दो, डोंट पे टैक्स, कर मत दो। सरदार वल्लभ भाई पटेल, बारदोली सत्याग्रह में इन्होंने नारा दिया था डोंट पे टैक्स, कर मत दो का, और वहीं पर वल्लभ भाई पटेल को वहाँ की महिलाओं ने सरदार कहा था, तब से वल्लभ भाई पटेल सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से जाने जाते हैं। अगला आता है संपूर्ण क्रांति, कंप्लीट रिवोल्यूशन, जयप्रकाश नारायण जेपी। हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद दो ऐसे लीडर जो कमाल थे, अगर उनके जैसे कोई अगर हो जाए तो कमाल बात होगी। एक तो राम मनोहर लोहिया और दूसरे हैं जयप्रकाश नारायण जेपी। हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद दो ऐसे लीडर जो कमाल है, और सच में अगर इनके जैसे दो चार छः लीडर और हो जाए तो देश का कल्याण हो जाएगा। नेक्स्ट अगला नाम आता है विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, श्यामलाल पार्स गुप्ता पार्षद, इन्होंने नारा दिया था, गाना है इनका एक, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा। Next one is Vande Mataram. Vande Mataram आपको पता है बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम लिखा था अठारह सौ छियानबे, वन एट नाइन सिक्स में कलकत्ता में ये गाया गया था पहली बार। नेक्स्ट आता है जनगणमन, रविंद्रनाथ टैगोर, जिनका ओरिजिनल नाम रविंद्रनाथ ठाकुर है, लेकिन अंग्रेज ठाकुर बोल नहीं पाते थे तो टैगोर बोलना शुरू कर दिए और वहाँ से इनका नाम रविंद्रनाथ टैगोर हो गया। तो रविंद्रनाथ ठाकुर हिंदुस्तान के पहले पर्सन जिनको नोबेल प्राइज़ मिला है, एशिया के पहले पर्सन जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1913 में, 1913 में, इनके लिटरेचर गीतांजलि के लिए, और इन्होंने जनगणमन गाया था।
रविन्द्रनाथ टैगोर दुनिया के ऐसे इकलौते व्यक्ति हैं जिनके लिखे गीत या लिखे गाने दो कंट्रीज के हेड सॉन्ग हैं, जैसे जनगणमन हिंदुस्तान का और अमार सोनार बंगला बांग्लादेश का। डन। चलिए अगला आता है साम्राज्यवाद का नाश हो। भगत सिंह शहीद आजम भगत सिंह साम्राज्यवाद से बड़ी नफरत है इनको और इन्होंने दिया था साम्राज्यवाद का नाश हो। अगला आता है बाल गंगाधर तिलक का स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है एंड मैं इसे लेकर ही रहूंगा, ये नारा है बाल गंगाधर तिलक का। अगला आता है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, राम प्रसाद बिस्मिल, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। अगला आता है इकबाल का सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, जो इकबाल हैं इन्होंने दिया था ये नारा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। नेक्स्ट आता है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, इन्होंने बोला था कि give me blood I will give you freedom. Next one is Simon Commission, वापस जाओ, गो बैक साइमन, ये स्टेटमेंट है लाला लाजपत राय जी का। और आपको पता है हिंदुस्तान में साइमन कमीशन आया था, इसका बड़े लेवल पर विरोध हुआ था और इसी विरोध के दरमियान लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय जी के ऊपर लाठी बरसाई गई और वो स्वर्गवासी हो गए। Next one is who lives if India dies, Pandit Jawaharlal Nehru. Pandit Nehru ने कहा था कि जब इंडिया ही मर जाएगा तो फिर कौन जिएगा, ये स्टेटमेंट है who lives if India dies. Pandit Nehru की किताब है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, इस पर एक सीरीज आई थी डी डी वन में, अगर आपने कभी देखा हो तो देखिएगा। और उसमें एक बड़ा शानदार सीन है कि एक बार पंडित नेहरू किसी गांव में गए थे तो वहाँ पे सब लोग नारा लगा रहे थे भारत माता की जय, भारत माता की जय। तो पंडित नेहरू रुके और उन्होंने पूछा, सबको बुलाया, बोले ये बताओ भारत माता कौन है, हु इज भारत माता। तो सब लोग डर गए, क्या आंसर दें किसी को पता नहीं था। तो उन्होंने बोला नहीं बताओ कौन है भारत माता, कोई नहीं बता पाया। तो उन्होंने बोला भारत माता आप हो, भारत माता मतलब आपकी जय, आपकी खुशहाली भारत माता की खुशहाली है। बड़ा शानदार सीन है डिस्कवरी ऑफ इंडिया का। अगर कभी मौका मिले तो डी डी वन की सीरीज है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, पंडित नेहरू ने किताब जेल में लिखी थी, अगर कभी मौका मिले तो जरूर देखिएगा। नेक्स्ट है मेरे सर पर लाठी का एक प्रहार अंग्रेजी शासन के ताबूत की कील साबित होगा, ये भी लाला लाजपत राय जी ने कहा था। एंड नेक्स्ट वन इज, अगला है मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया, ये अबुल कलाम आज़ाद ने कहा था और बड़ा शानदार स्टेटमेंट माना जाता है अबुल कलाम आज़ाद का ये।
नेक्स्ट वन इज क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से ही आते हैं। जो क्रांति की तलवार होती है, जो रिवोल्यूशंस होते हैं, रिवोल्यूशन कभी ऐसे नहीं होते कि आप उठ के चल दिए रिवोल्यूशन हो गया। उस पर पहले एक बाकायदा फिलोसॉफिकल डिस्कशंस होते हैं, सारे आयाम डिस्कशन किए जाते हैं, मल्टी डायमेंशन सोचा जाता है, तब जाके क्रांति होती है। अगर क्रांति ऐसी होने लगे कि चार लोग उठ के चल दिए क्रांति हो जाए, तो फिर तो हर दिन दूसरी क्रांति हो जाएगी। भगत सिंह का स्टेटमेंट है, क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से ही आती है। ये सारा क्लास इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट SLOGANS मैंने आपको बताया, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं। आपको मैंने 25 के आसपास इंपॉर्टेंट SLOGANS बता दिया है। बेहतरीन क्लासेस चल रही हैं, क्लासेस को देखिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। कोरोना खतरनाक है, कोरोना को हल्के मत लें, घर से बिल्कुल बाहर न निकलें, बहुत अर्जेंट हो तब भी बाहर न निकलें। यद्यपि आपको कोई मेडिकल इमरजेंसी है या कि फिर ऐसी इमरजेंसी है मतलब जिसमें बिल्कुल ज़िंदगी और मौत वाली बात है, तो ही आप घर से बाहर निकलें। सब्जी लेने के लिए, फ्रूट्स लेने के लिए, बाकी चीज़ लेने के लिए बिल्कुल भी ना निकले। जिंदा रहेंगे तो पूरी ज़िंदगी पड़ी है सब्जी फ्रूट्स खाने के लिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। पासबुक प्रिंट आउट कराने के लिए बैंक में अगर आप जाते हैं तो प्लीज़ पासबुक प्रिंट ना कराएं, अदरवाइज अगली वाली पासबुक की जो प्रिंटिंग है वो आपके घर वाले कराएंगे। Bye bye, take care, all the best.